हमाला सब टॉपिक है पेस्टिस्पेसल का जिसमें मैं आपको जो हम कॉफी पेस्ट करते हैं आ डेली और एक्सल में होता फेस्ट उसके बारे में थोड़ी से एडवांस जनकारी दूग आ कि पेस्ट स्पेशल के जरीए और क्या क्या हो सकता है तो मैं जरा अपने एक पाइल फोर लेता हूं जिसको मैं डामी डेटा यूज करता हूं मेरे पास एक डेटा है जिसमें मैंने थोड़ा सा वरियेशन रखता है जिसमें मेरे पास डेट है नेम है और सेल्स है अब देटेंगे इसमें सेल्स जो है एक फॉर्मूला लगाया है मैंने राइंड बिटीन का यह फॉर्मूला मैं यूज करता हूं रैंडम बिट वैल्यू दलवाने के लिए जैसे दस से लब्ड़े के बीच की यूज से लिए यूज करते हैं कि जब हमें जो वैल्यू उपर दिख रही है उसको वह मैं रूंस्टंट करना हूं एक फॉर्मूला गेटेड़ वैल्यू जो होती हैं चेंड यह रहती है फॉर्मूला चेंड मैं निके साथ। जो हम चाहते हैं 61 ही रहे इसके लिए हम यूज करते हैं पेस्ट as values तो उसके लिए क्या करते हैं हम पहले सिलेक्ट करते हैं धर रायटलीक क्योप प्लिद कापी और जहां पेस्ट करना है वहां रायट क्लिक करेंगे और paste special option यहां पर इसमें चले जाएंगे और यहां से वैल्यूज यूज करते हैं, तो आप वैल्यूज में देख रहे हैं, जैसे रेंड बेट्वीन का फॉर्मुला चेंज होता रहता है, तो हर बार वैल्यू बगल जाती है, बट जैसा कि 61 कॉंस्टेंट मैंने कहा था कि जो दिख रही है वैल्यू वही आनी चाहिए तो पेस्ट स्पेशल वैसे आ गए वैल्यूज से, बट एक दिक्कत क्या है इसमें कि एक तो मेरा फॉर्मैट जो है डेट का वो बिगड़ चुका है, दूसरा जो मेरा नंबर फॉर्मैट था, यह नुमेरिक वैल्यूज में डबल डैसिमल था, वो भी मेरा नहीं आ रहा है तो इस से निपटने के लिए क्या करें, मैं चाहता हूँ कि मेरा डेट फॉर्मैट जो है वो डिस्ट्रॉय ना हो, और यहां पर जो डैसिमल पोजीशन थी वो मेंटेन रखते हैं, तो इसके लिए मैं क्या यूज करता हूँ, मैं इसे कॉपी करूँगा, राइट क्लिक और हमारे पास है वैल्यूज एंड नंबर फॉर्मैट, यहां पर हमारे पास वैल्यूज है, यहां पर वैल्यूज एंड नंबर फॉर्मैट, जो डिर टाइम जैसी जो फॉर्मैट होते हैं हमारे या डेसिबल फॉर्मैट होते हैं, तो उसकी फॉर्मैटिंग को मैंटेन र देंगे यहां कोने पे एरों तो एक फॉर्मेट सेल का डायलोग वोक्स कुलता है जिसमें नमबर नाम का एक टैब दिया हुआ है इसके अंदर आपकी नमबर करेंसी अकाउंटिंग डेट यह सब सेटिंग्स होते हैं फॉर्मेट्स तो इसलिए इसे नमबर फॉर्मेटिंग क करते हैं अब देख रहें कि फॉर्मेट तो सही आ रहा है एक और दिक्कत आती है डेटा कॉपी पीस्ट करते हुए कि जब मैं पास चोटा डेटा है तो मैं उसका कॉलम वालम तो सेट करनूंगा तो जब डेटा मेरे पास बड़ा है काफी सारे कॉलम्स है तो उनकी बार-ब पास ऑप्शन होता है कि जब हम कॉपी करते हैं तो पेस्ट राइट क्लिक करके पेस्ट स्पेशल करते हैं तो हम सेपरेटली कॉलम विड्ड को भी पेस्ट कर सकते हैं तो कॉलम विड्ड को जब हम पेस्ट करते हैं तो जो कॉलम सेटिंग आपकी बेस्ट डेटा में होती है आपके पेस्ट वाले डेटा में आजाते तो डौपी करते हैं सुख सबकुछ इसने कॊपी किया यहां पर फार्मूला हट जाता है हमारा तो वैल्यू जैंड नंबर फ़र्मैटिक इन यूज किया थे ठेंड प्रेस्ट ऑडर में क्या होता है आपका बॉर्डर घड जाता है इक और चीज होती है इसमें यूज ऑप्शन है मैं आप बता देता हो हलाग कि इसका यूज नहीं होता हमारी एकसेल में आप स्वोर्स तीम क्या होती है अपने पावर पॉइंट में देखा होगा कि पहले से सेट अप होते हैं जिसमें आपका फॉंट अलग-अलग होता है कलर अलग-अलग होते हैं इस तरह की आप्शन होते हैं आपके पास जैसा कि आप यहां देख पारे हैं तो यह चीज़ हमारी एक्सल में नहीं हो जो होती है तो हाला कि इसका यहां पर कोई काम हो तो हमें सेम फर्मैटिंग के जब भी हम कॉपी करके सीफल कॉपी पर के पेश्ट करते हैं तो क्या होता है कि सारी चीज़े पेस्ट होते हैं यह आर्ल-का बिटन से लेक्टिट है तो नॉर्मल कौपी पेस्ट वाला ही काम करेगा अब नीचे क्या है इसके ही ऊपया है एक सटार क्रेंकला करती है वा होला भी कंटेंद कर सकती है by कि आप पार्ट पार्ट करके जो चाहते हैं सिर्फ वही चीज कॉपी करें कि वही चीज पेस्ट करें कि अभी तक हमने देखा कि इसमें उपर के कुछ आप्शन अब आगे चलते हैं एक सवाल देखते हैं कि माल लीजे यहां पर आपने कोई लिस्ट बनाई और लगलत मतलब है आपने आपको पता लगा कि इसमें बारा और होना चाहिए इसमें पच्चीह और होना चाहिए था इसमें प्लस करना है अब जो नॉर्मल यूजर भी हलाकि यह चीज़ कर लेते हैं कि हम इसका सलूशन क्या है कि उसमें एड करना है तो इक्वल टू दबा के यह किया प्लस का साइन लगाया फिर इसको सेलेक्ट कर दिया तो यहां पे हमारे पास प्लस हो गया और ब्लैंक जहां पे है है वहां पे जीरो प्लस होता है तो जीरो प्लस होने के बाद को कुछ नहीं है नेक्स्ट क्या स्टेप होता है कि कापी करके पेस्ट स्पेशल में जाके बैल्ली उसको पेस्ट कर ले तो अपना काम हो जाता है बट जब हमें पेस्ट करना ही है तो हम हमें यह फार्बुला ल वेस्ट स्पेशल में चले जाहिए और यहां नीचे जो ऑपरेशन टैप देख रहे हैं यह आपके कैलकुलेशन पार्ट के लिए होता है एड़, सब्सट्राइक, मुल्प्रिप्लाइड डिवाइड आप सब कुछ कर सकते हैं तो मैं क्या करता हूँ कि अपना कॉपीड डेटा जो है उसको एड़ करना है सिलेक्टिट डेटा में तो एड़ का ऑप्शन चूज करता हूँ और ओके कर देता हूँ 37 का मेरा क्या हो जागा 49 ऐसे ही हर एक सेल बदल चूपी है एड़िशन के लिए हम यूज कर सकते हूँ अमाली जी एड़िशन नहीं करना है अब रिप्लेस्मेंट करना है मैंने कहा किया कि कितना कम है क्या नहीं मैंने कहा कि एक्चुल यह होना चाहिए मतलब 29 की जगा 52 होना चाहिए इसकी जगा 65 होना चाहिए इसी तरह से बाकी सब भी होना चाहिए इसमें जो थोड़ा ठीक्षाट से यूजर होंगे वो क्या करेंगे फॉर्मूला नॉलीज अगर अच्छी होगी उनके तो इपका फॉर्मूला लगाएंगे यहां पर तो इसको ले ले अदरवाइस इसको ले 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 यह फॉर्मूला लगाएंगे जो काफी हद तक सेम काम करेगा फिर कॉपी करके पेस्ट एस वैल्यूस करेंगे देख रहे हैं आप जहां पर प्कित हुआ गया और जहां कुछ नहीं है वहां पुरा नहों लेगे तो अब यह ह Pengendate Formula भी हमें लगाने की सदूरत नहीं है कि हम इसे Copy करते है प्रेस्ट करते है तो यह जो प्लैंक है वह भी बिस हो नहीं हो है यह प्रॉब्ला में हमारे पार विसका सी सिलूशन स्का करके परेस्ट केम है है और यहां से इसकी ब्लैंक कर दीजिए कि ब्लैंक का मतलब है कि यह जो ब्लैंक सेल है वह आपके नहीं पेश्ट हो कि करेंगे तो आप देख सकते हैं कि रेप्लेस्मेंट हो चुकी है यहां पर वैल्यू है खाली वहीं पर चेंड यूँवाद नेक्स्ट एक ऑप्शन हम य करते हैं परसंटेज वगेरा निकालने के लिए हम क्या करते हैं फार्मुला यूज करते हैं क्या यूज करते हैं जैसे मेरा टार्गेट यह है तो अचीवमेंट परसंटेज हरे एक परसंटेज निकाल लिए तो इस सेल्स को सिलेक्ट करेंगे डिवाइड बाइड टार्गेट करते हैं इसको मैं फिक्स करते तो हूँ ताकि ड्रैट करो तो डीटू का डीठी ना बन है इस तरह से डिवाइड किया मैंने और यहां पर इस नंबर के अंदर परसंटेज का साई ने इसको क्लिक कर दिया तो परसंटेज मेरे निकल के आते हैं इसके लिए फॉर्मूला नॉलिज रिक्वाइड है तो सर एक सब्सक्राइड है हां नहीं नंबर तो इसके लिए फॉर्मूला नॉलिज रिक्वाइड है तो माल दीजे मैं फॉर्मूला से नहीं करना चाहता अब फॉर्मूला का यह भी होता है कि हरसल में आपने बार बार जा जाके जाके लगाना पड़ता है इधर से उदर सेटिंग बिठा भी पड़ता है थोड़ा मु अब भी करता हूं और इधर पूरी सेल्व को सिलेक्ट कर लेता हूं और डिवाइड कर भी तो फेर ओपरेशन के अंदर डिवाइड डिवाइड होगा है तेन मैंने परसंटेज का सांग करना है बस हर एक की अचीवमेंट परसंटेज निकल के सामझे आए प्रेक्टिकली य अबusz cambiarde है तो उसमें भी आपको same procedure फॉलो करना है निकालने के लिए इस केस में क्या करना है पूरे के पूरे हमने सिलेक्ट कर लिए target को और यहां पे पी पूरे हमनेần% के लिए values को सिलेक्ट कर लिए और divide इनपरसंट के इससमें हुआ होगके 247 और 240 यह अपस में डिवाइड हुए 62 181 हुआ इसमें रूल क्या कहता है कि आप जितनी सेल कॉपी कर रहे हैं और जहां पेस्ट कर रहे हैं उतनी ही वो भी सेल होनी चाहिए अदरवाइस यह वर्क नहीं करेगा आप यहां 10 सेल ले रहे हैं और यहां 11 देने तो यह वर्क नहीं करेगा कुछ भी एर दिखा सकता है इसी तरह से कहने का मतलब यह कि यह दोनों कॉपी और पेस्ट जो है समाना अंतर होने चाहिए इसी तरह अमाल लीजिये हमारी देव की सेल हम के लिए परक क syllable कि मतलर है और सब्सक्राइब आप यह पैस्ट के जाके डिवाइड एंड एंड परसंटेज हो गया हर एक अपने अपने अससे डिवाइड है अब देखिए अब हम इनकी ले लेते की अर्ली से सब की अर्ली से ले करोडों में है कि 2010 में इसकी इतने करोड है इस तरह से काहल सुढ़ा है211 में हर एक अब इसमें क्या है कि मैं करोड़ के फिगर ऐसे नहीं दिखाना चाहता मैं जहता हूं कि करोड़ है तो छे करोड़ है तो शेकरोड़ है तो शिक्स पॉइंट सम्पिंग ऐसे आ जाए है छे करोड़ पचास लाइक मतलब 6.5 ऐस तरह से करना है त और यहां से डिवाइड चूज़ कर दिए हैं आ जाए हैं तो इस तरह से हम इसका यूज़ कर सकते हैं अब यह तो रहा कि अभी तक जितना भी मैंने आपको दिखाया उसमें वैल्यू एक बार फिक्स हो जाती है हैं और वो दुबारा चेंज नहीं होती है मतलब वो फॉर्मूले से कोई लेना देना नहीं होता वैल्यू यह चेंज जाती है पटमाल दीजे यही चीज़ आपको किसी फॉर्मूले के अंदर करना है जैसे कि मैंने समका टोटल कर दिया और यह टोटल मैं लिंक करके कहीं और में ले जारा हूं जहां पूरी ville करते हैं कि यहां इसके और इस यहां और धर करते हैं ताकि वैल्यू चेंज में आ हो और काम भी कर जाओ इसके छाओ or इसके लिए आपको फिट से एक link से दूसरा link दुबार आउगरना पुड़े और हर बार एक करोड हर एक formula में बिठाने में time भी लग जाएगा तो हमें क्या करना है कि हम चाहिए कि हर एक formula के आगे divide by one crore आगे तो यह option भी इसमें available है आप simple एक करोड को जहां लिखाएगा कॉपी कीजिए यहां ले जाएए सेलेक्ट कीजिए डेटा जहां जो formula में करना है सब formula ही पेस्ट special में जाएंगे और डिवाइड सेम चीज़ तो formula में इसका impact क्या होता है कि आगे दे देता है divided by one crore हर एक formula के आगे इसमें अपने आप दे इस तरह से हम लोग use कर सकते हैं अपना operation के दूसरा क्या होता है कई बार मैं data transpose के बारे में अगर आप जानते होता है तो ट्रांस्पोस किसी ही यूज होता है कॉलम टू रो रो डॉ पालम मलीजी यह data है इसको मुझे सेल्स का data इस तरह से लाना रो में लाना और नेम नीचे लाना नेम उपार आने चाहिए या सेल्स नीचे आने चाहिए इस तरह से क्या करूंगा मैं ट्रांस्पोस का एक option है पेस देशिए में कॉपी करके ट्रांस् कर देता हूं तो इस तरह से आजाएगी तो इसको इस तरह से कर सकते हैं हम लोग नेक्स्ट एक चीज़ देखते हैं लिंकिंग कैसे की जाती है हम लोग लिंकिंग करते हैं एक्सल में लिंकिंग के लिए क्या यूज करते हैं इक्वल टु दवाते हैं यहां सेल सेलेक्ट कर लेते हैं जो से लिंक करना होता है फिर इसको ड्राइग कर लिया तो यह सारी वैल्यू दिखाया है अभी देख रहे हैं फॉर्मैट नहीं है इसमें हर जगा फॉर्मूला क्लिक करके फॉर्मैट को हम यहां पेस्ट करते हैं इस तरह से मैंने लिंक केबल बना दी फटाफट से बनने हुए और लिंक का फार्दा क्या होता है कि यहां कोई भी चीज़ चेंज करना होना है तो आपकी चेंजिंग आपकी लिंक वैल्यूस में दिखाता है हाली वैल्यूस का चेंज दिखाता है अगर मैं इसका कुछ कलर हो गयरा चेंज करूं तो नहीं दिखाए तो लिंकिंग में क्या है कि जब छोटा देखा होगा तो बड़े अराम से हो जाएगा आपको कोई दिकत नहीं होगी जैसे मुझे पता था कि मुझे कितना ड्रैक कर अगर नहीं था स tiếpरू करना है तो इसका इसका सब्सक्राइब है कि GU olive की इसको और पेस्ट इस्पे में चले क्ली है और यहाँ से लिंक करत पूरा लिंक आपको धैटा कॉपिधया उतरा ही आपर प्रेस्ट होजाएगा आपको local के बारे में ध्यान रखने की जूड़त नहीं , आपको रोह के बारे में ध्यान रखने की जूड़त नहीं , time saving Tough Dan two more hey तो अभी लिंक डेक अभी भी नहीं चेंज होगा I अभी भी भी नहीं चेंज होगा , यह सई जया अब क्या है कि यह हिसमें क्या होता है आपके पास जगह कम होता है और एक्सलर आप ढहने एक कोई घंडा पीज़ाइब करमेटिंग तो यह से पालीजी आपके पास जगही कम है और आपको डेटा इतना लाना है यह देटा इतना लाना तो क्या करेंगे इसका भी इसका भी शुपि कर दीजे इसको भी अब यहां करेंगे यहां पे यह चेशल का ऑप्शन है बट इस बार थोड़ा सा आगे आ जहीद एस पिक्चर में जाएंगे तो पेस्ट एस पिक्चर क्या करेगा इसको पिक्चर में कर देगा तो पिक्चर तो छोटी बड़ी हो सकती है और अगर आप यहां से उसे ग्रिडलाइन हटा दें तो आपको कोई भी नहीं बता सकता कि यह पिक्चर है कि वाकई में डेटा है तो आपका डेटा भी डिस्टाब नहीं होगा इसमें एक दिक्कत क्या आती है कि हमारा यह कॉंसेप्ट नहीं होता कि डैश्बॉर्ड में तो हम सेव कर रहे हैं डैश्बॉर्ड में तो सारा लिंक भी चलता है अपडेट दिखाता है पीचे की शीट से इसमें तो कोई अप के लिए तो हमारे पास क्या option है आप इसको कॉपी कर दीजिए अगेन उसी पर चले जाई है एर ओपर पे पेस्ट के अंदर और और एस पिक्चर वे सबसे लास्ट वाला यूज पेस्ट पिक्चर लिंक पेस्ट पिक्चर लिंक क्या है कि फोटो होने के नाते बड़ा छोटा ह होता है यहां आक कोई चेंजिंग करते हैं तो यह भी चेंज हो जाता है अगर आप इसका गलार भी चेंज करते हैं को अधिशा कलर में लिए निक हैं भी साइस की फ्लेक्शिभील्टी वरको तो यह था आज का आपका टॉपिक पेस्ट स्पेशल के बारे में एडवांस पेस्ट मेंथड कल आपकी क्लास सुझी सरही वापस लेगे मैं आपकी इसी पर रिकॉर्डिंग डाल दूँ हुआ ठीक है साथ हलो हलो हलो